हेलो फ्रेंड्स, आज मैं परफेक्ट चीनी के सब्सटीट्यूट से बनाने वाली हूँ ये स्वादिष्ट chawal ki kheer. तो अगर आप शुगर को अवॉइड कर रहे हैं, एक बार इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले एक कढ़ाई गैस पर रख के हमने आधी स्पून घी को गर्म किया। इसमें हमने 25 ग्राम चावल डाल दिए। चावल को हमने आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रखा था। इसका पानी बिल्कुल निकाल के इसे हम कढ़ाई में डालते हैं और हल्का रोस्ट कर लेते हैं। इससे क्या थोड़ी क्रिस्पीनेस आ जाती है चावल में, और जब हम ये चावल की खीर बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनती है। ये सबसे पहली टिप है हमारी चावल की खीर स्वादिष्ट बनाने की। जब ये रोस्टेड हो जाए, इसका पानी सूख जाए, बिल्कुल क्रंची से हो जाए, तो गैस बंद करके इन्हें हम दरदरा पीस लेते हैं मिक्सी के जार में। दरदरा ही पीसना होता है। सेम कढ़ाई में हमने डाला है साढ़े सात सौ एम एल दूध, 750 ml milk हमने इसमें लिया है। इसकी हम खीर बनाने वाले हैं। और इन चावल को मैं साइड से ग्राइंड करने के लिए ले जा रही हूँ जब ये हल्के से नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गए थे। अब दूध को उबालने देती हूँ, उबलने देती हूँ। दूध उबल जाए तो इसको थोड़ा सा चलाती हूँ, क्योंकि हमें हल्का सा खीर के लिए दूध को गाढ़ा करना होता है। इसके बाद जब इसमें हमने ये दरदरे करके चावल ले ली हैं, देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल महीन नहीं करना है। इसमें हम दूध में डाल देंगे और इसे आप खूब अच्छे से हम इसे पकाएंगे। देखना आप चावल इतने फूल के बड़े-बड़े हो जाते हैं दरदरे पीसने के बाद, और हर एक बाइट में आपके चावल ऐसे आएंगे क्योंकि हमने इसे दरदरा पीसा है तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये हमारी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं चावल की खीर टेस्टी बनाने की। मीडियम फ्लेम पे गैस को रखते हैं, दूध को थोड़ा सा बॉईल होने देते हैं, चावल को इसमें पकने देते हैं अच्छी तरीके से। एक बार आपको चलाते हुए भी दिखा देती, देखिए चावल हमारे कितने काफ़ी फूल गए हैं, काफ़ी बड़े हो गए हैं और आप देख सकते हैं दूध में अच्छे से मिक्सअप हो चुके हैं। इसे हम चलाते रहते हैं बीच-बीच में और इसे अच्छी तरीके से कुक होने देते हैं। परफेक्टली हमारी ऐसे करने के बाद 2-3 मिनट बाद आप चेक करेंगे हमारे चावल भी एकदम सॉफ्ट हो गए होंगे, बिल्कुल अच्छे से मैशी से, मतलब हमारे चावल अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो हमारी खीर भी ऑलमोस्ट बन चुकी है। तो इसमें अब हम इलायची पाउडर और ये कट किए हुए Dry Fruits, बादाम, पिस्ता और चिनौ-, चिरौंजी ली है। Dry Fruits कम ज़्यादा अपनी पसंद से आप कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हैं। अब हमें इसे शक्कर तो डालनी नहीं है, हमने जैसे बोला था हमें पक-, परफेक्ट शक्कर का सब्सटीट्यूट देंगे। तो हमने यहाँ लिया है ज़िंदगी का स्टीविया। स्टीविया एक ऐसा प्लांट है जिससे ये डायरेक्टली बनकर आती है शक्कर। ये शुगर फ्री का भी ऑल्टरनेटिव है। आपको 2-3 तरीके से ये बाज़ार में मिलती है, सैशे के उसमें या फिर एक बोतल लिक्विड के फॉर्म में। आप इसमें ये डाल दीजिए, ज़्यादा नहीं डालनी होती है, बस 2 सैशे हम इतनी सारी खीर में डालेंगे और आपको परफेक्ट मिठास का इतना अच्छा अनु-, अनुभव होगा, सेहत के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा और टेस्टी भी लगेगा। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो मैंने जो है इस पर ये हमारे अमेज़न, फ्लिपकार्ट सब पे अवेलेबल भी है, तो आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं। प्राइस भी बिल्कुल बहुत रीज़नेबल है।
तो ये आप देख सकते हैं, इसमें हमने डाल के खूब अच्छे से इसे चला लिया और हमारी ये chawal ki kheer जो है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। तो इसको मैं सर्व कर देती हूँ, गार्निश कर देती हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट से। और देखिए एकदम गाढ़ी बिल्कुल रबड़ी जैसी हमारी chawal ki kheer बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा इस chawal ki kheer को और कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी। मैं आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ मिलती हूँ। Bye bye.